नमस्कार साथियो सूचना मिले कि कोई अवारा गाय है और किसी के खेप में पड़ी हुई है तीम दिन हो गए तो अपने ये उबडखाबड एरिया है फैसिंग वायल लगी हुई है तो उसको अपने जाकर देखा ये गाय अनकॉंसियस है तो इसका अपने टमपरेचर ले रहे है और अडर में देखा इसके पस बड़ी हुई है या तो कोई एपसेज है या मैस्टाइटिस होने के बाद ये फट गया है पस को निकार ने है अपने टीम मेंबर कुलदीब कुमार जी तो टमपरेचर इसका 97 डिग्री फाहरनेट आया है लो टमपरेचर आया है हाइपोथर्मिया कंडिशन है पस को साफ करके इसमें बीटाडीन लोशन दिया आपने फास्ट टाइट देने हैं पहले इसको आईवी देंगे आईवी में माइक्रोटॉन और टोनोफास्फेन ओक्सी टेट्रासाइक्लीन और साथ में इसको अपने लोडोज वेटालजिन का दिया है यह सलो आईवी लगा रहे है जित्ता भी हो सके अगर अपने डारेक्ट इंजेक्शन कर रहे है तो इसमें सलो आईवी देना है विसेसकार ओक्सी का ध्यान रखना है क्योंकि अगर अपने श्पीड से इंट्रावेन ड्रग देंगे तो एनिमल कनवलजन करने लग जाता है और पहले से वीक्नेस है लो टमपरेचर आ रखा इसको तो दिक्कत आती है तो इंजेक्शन लगाने के बाद अब इसको कड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं एनिमल है जो रिस्पॉंड नहीं कर रहा है क्योंकि तीन दिन से पड़ा हुआ है यह खाना पीना भी नहीं कर रहा था और किसी ने देखा नहीं इसके कारण पास में कोई पानी बगएरा भी नहीं दिया तो हमने कोशिश की इसको उठाने की और हलका सा पसू ने रिस्पॉंड दिया है पिछली टांगों पे वजन दे रही है जो अगली दोनों टांगे है उसको सीधा नहीं कर रही है हो सकता है कि इसके नर्व इंजरी हो कोई क्योंकि काफी उन्चाही है दस बारा फिट है इसे ज़्यादा ही होगी वहाँ से गिरी है और पहले से यह बहुत ज़्यादा कमजोर है हम कोशिश कर रहे हैं कि खड़ी हो जाईए क्योंकि तीन दिन से पड़ी हुई है तो बैड शोर हो जाएगा और स्किन पे रैशिश पड़ जाएंगे इन्फेक्शन होगा इन्फेक्शन होने से सेप्टी सीमिय और डेथ हो जाएगे कोशिश की हमने परखडी नी हुई दूसरे दिन बिसको आईवी फ्लूट दिया रिन्टोस तीन लिटर और नर्व स्टुमिलेंट मिकोवेट एक्सल टोनोफास्पेन और एक शोर्ट अपने केल्सियम बुरो ग्लोकोनेट का दिया था और जो चोथे दिन है हमने यह एनिमल स्टेडिंग ट्राविक्स है उस पे लगा दिया इसको क्योंकि यह अगले पैरों पे वजन नहीं दे रही थी जो मेडिसीन है वो इसको स्टार्ट रखा और जो लास्ट दिन है उसमें यह अपने आप पैरों पे वजन देने लगी खाना पिना इसका नॉर्मल है जल्दी यह चलने लग जाएगी और इसका ट्रीटमेंट हम पांस दिन और फोलो करेंगे धन्यवाद दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा